हलो ना जाने क्यों आज फिर से वही सपना दुबारा मुझे आया बीच बीच में रुक रुक के आखिर ये वापस क्यों आ जाता है मुझे समझ में नहीं आता एक अजीब सा उल्जन है जिससे सायद हम उप इग्णोर नहीं कर सकते हैं कई बार हम ये सोचते हैं कि ये बस एक सपना ही है और कुछ नहीं पर दूसरी बात मुझे ये लगता है कि अगर ये सपना है तो एक ही सपना रिपीट रिपीट होके मुझे क्यों आता है और जब ये सपना आता है तो हम इतना डर जाते हैं यानों कि कुछ ऐसा चीज होने वाला है जो नहीं होना चाहिए जिससे हम सहत सबना कर सकें पिर वही सपना बार-बार किन कार्णों से आता है मुझे आज तक समझव नहीं आया कभी सोचता हो कि यह सपना है और ये बस ऐसे ही आता है पिर अगले पर सोचता हो कि जब एक ही सपना बार-बार रिपीट हो रहा है तो सेद ये भगवान का भीज़ा खो कोई चेतावनी तो ने कि अगर मैंने इसे इग्नूर करना बंद नहीं किया तो कहीं ये मेरे साथ सच में ना बदल जाया साथ वो मुझे साथ अलार भीजता होगा वो मुझे चेतावनी दे रहा हो कि काफे दिन हो गया है कि मैंने वही सारा काम सुरूख किया जो मुझे नहीं करना चाहिए या फिर मैं उनकाम को लगातार करता जा रहा हूं जो मेरे लिए सही नहीं हो मैं बस जभी इन सपनों के बारे में सोचता हूं मैं डर जाता हूं लेकिन ये अक्सर होता है कि मैं कुछ समय तक डरता हूं फिर बात मैं ये सपनों को सपना समझ के भूल जाता हूं लेकिन सायद को एक सकती है जो मेरे अच्छे के लिए हर कुछ समय में मुझे यही बातें याद दिलाता है कि ये हो सकता है चांस भले बहुत कम हो लेकिन ये हो सकता है और सायद मुझे इसे बूलना नहीं चाहिए वो मुझे एह कहता हूं और मैं हर बार इसे नदरांतास करता रहता हूं लेकिन मुझे इसे अनजर अंदाज नहीं करना चाहिए ये सायद है कि सारा हो सायद मेरे लिए ये आखरी मोका हो जो मुझे भगवान ने दिया है वह अपस से अपने उस पट्री पर लोटने के लिए जिससे मैं प्रिजन देगी को समार सकूं या फिर महाजे के सपना है क्या पता किसको सच्चाए मालूम है लेकिन मुझे रगता है कि मुझे कम से कम अपना एक परशन तर के साथ तो इस पर ध्यान देना ही पड़ेगा क्योंकि यह रुक रुक के हर कुछ समय में कुछ समय में मुझे एक अलार्म की तरह चेता है कि रुक जाओं अब तो रुक जाओं अब बेखते हैं कि आज सुबह सुबह का वीडियो पताने क्यों रिकॉड कर रहा हूं पर मुझे लगा कि मुझे यह बाते हैं याद रखनी चाहिए मैंने इसे अपनी डारी में लिख लिए वैसे मैं कोई खास डारी नहीं लिखता पर लिखता तो हूं तो बस यही आज का मेरा मॉर्निंग ठोट है कि आपको अभी ऐसा लगा कि गुदरत भवान आपको कुछ चीज़ें याद दिलाता है जिसे आप अपने जिंदगी बरबाद कर रहे हो मुझे तो सायथ की याद दिलाते हैं पता नहीं वह हमें सामने के साथ रहते हैं बागवान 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 बागवान